Hello my dear friends, once again most welcome एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का Sam Samayik Ghatna Chakra के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं अंकुर शुक्ला हार्दिक स्वागत करता हूं। मोस्ट welcome आप सभी दोस्तों को। और आज के सेशन में हम लोग एक बहुत ही बर्निंग इशू के बारे में चर्चा करने वाले हैं, BRICS. BRICS से संबंधित एक क्वेश्चन सबके मन में है कि आखिर अभी हाल ही में रिसेंटली BRICS आपका 2023 का आयोजन किया गया है और चर्चा है कि 2024 में जो BRICS सम्मेलन होगा वो कहाँ होगा, उसके बारे में डिस्प्यूट है। काफ़ी सारे लोगों के मन में ये सवाल जरूर है कि आखिर ये आयोजन 2024 में जो होने वाला है वो Brazil में होगा या फिर Russia में होगा, और कंफ्यूजन क्यों है उसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले अगर आपको बता दें BRICS होता क्या है। BRICS जो है पांच देशों का एक समूह है, जिसमें सबसे पहले आपका जो है यहाँ पर आप देखेंगे Brazil आपका शामिल है। सबसे पहला जो देश है वो कौन सा है तो आप देख सकते हैं फर्स्ट जो कंट्री है उसका नाम है यहाँ पर आपका Brazil, ठीक है। Brazil के अलावा और कौन सा है तो यहाँ पर आपका Russia है, दूसरा जो देश इसमें है। तीसरा जो है कौन है तो India, चौथा यहाँ पर आपका है। चौथा कौन सा है तो China है, और पांचवा कौन सा है तो South Africa. यानी ये जो पहले वर्ड हैं सभी कंट्रीज के, उन्हीं के पहले एक प्रकार से अल्फाबेट को लेकर के यहाँ पर इस वर्ड एक प्रकार से BRICS का गठन किया गया है। इसका गठन हुआ कब तो 2008 में। 2008 में जो है पांच देशों के एक समूह का गठन किया गया जो दुनिया में एक बहुत बड़े पॉपुलेशन साथ ही साथ दुनिया की बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था को नियंत्रित करती है। और ये जो गठन है इन देशों का पूरी दुनिया में हर प्रकार से प्रभाव डालती है, वो चाहे इकोनॉमिक सेक्टर में हो या फिर आपके जो है सोशल सेक्टर में हो, हर क्षेत्र में काफ़ी प्रभावी संगठन है। यहाँ पर चर्चा इस समय ये है, अभी रिसेंटली आप अगर आप देखेंगे तो रिसेंटली आपका 2023 में अभी हाल ही में आयोजन किया गया है BRICS summit का। हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी भी उस सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए South Africa गए थे। उसके में एक डिस्प्यूट ये है कि आने वाला जो 2024 में BRICS summit है वो आयोजन जो है कहाँ पर होने वाला है उसके बारे में। उसके बारे में समझने से पहले आइए देख लेते हैं कि लोकेशन भी कि कौन-कौन से देश इसमें शामिल हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें Russia शामिल है, China शामिल है, India शामिल है, अफ्रीका शामिल है, South Africa और साथ ही साथ Brazil, यानी दुनिया के पांच बहुत ही महत्वपूर्ण देश इसमें भागीदार हैं। काफी बड़ा एक प्रकार से ये ग्रुप है पूरे दुनिया का, याद रखिएगा। अब बात करते हैं 2023 में अभी हाल ही में BRICS 2023 का आयोजन किया गया है, कहां पर? South Africa में, ठीक है। South Africa में आयोजन किया गया है, लेकिन इस ब्रिक, BRICS का जो है एक सीक्वेंस है, यानी कभी भी जब इसका एक प्रकार से आयोजन किया जाता है तो इसी प्रकार से एक सीक्वेंस में इसका आयोजन होता है। यानी अगर पहले जो है Brazil में आयोजन किया गया है तो दूसरा आयोजन Russia में होगा, तीसरा India में होगा, चौथा China में होगा और पांचवा कहां पर होगा? South Africa में होगा। ये एक सीक्वेंस है और ये सीक्वेंस हमेशा बना रहता है, एक, एक सीरीज में चलती है इसकी बैठक जो होती है, याद रखिएगा। इस बार इसका आयोजन कहां पर हुआ है? South Africa में इसका जो है 2023 की समिट का आयोजन किया गया है। प्रधानमंत्री मोदी ने इसमें पार्टिसिपेट भी किया है। यानी अब आप इससे देखने से आपको ये सीधा सीधा लगेगा कि नेक्स्ट इसका जो आयोजन है ये कहाँ पर होना चाहिए, तो Brazil में होना चाहिए। लेकिन मेन बात तो यही है कि इसका जो अगला आयोजन है ये होने वाला है 2024 में, कहाँ पर? Russia में होगा। अब रीजन क्या है कि Russia में इसका आयोजन क्यों होने वाला है, आखिर क्या ऐसा कारण है कि इसका आयोजन Brazil में ना होकर के Russia में हो रहा है, ऐसा क्या रीजन है जिसकी वजह से यह सीक्वेंस टूट रहा है, तो उसका कारण भी आपको बताएंगे। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इसका आयोजन क्यों जो है Russia में किया जा रहा है। देखिए आपका 2024 की अगर हम लोग बात करें तो 2024 में जो है Brazil जो देश है यहाँ पर दो महत्वपूर्ण संगठनों के, दुनिया के जो बड़े संगठन हैं उनका एक प्रकार से बैठक होने वाला है, जिसका एक का नाम है जी ट्वेंटी, कौन सा? ग्रुप ऑफ ट्वेंटी नेशन, और दूसरा नाम है आपका BRICS. ठीक है, तो दो महत्वपूर्ण संगठन हैं जिनकी बैठक की अध्यक्षता किसको मिलने वाली थी? Brazil को 2024 में। और इसीलिए एक्चुअली देखिए ये आपके इंटरनेशनल जो समिट हैं ये काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, इनमें हर प्रकार की जिम्मेदारियां उस देश पर निर्भर करती हैं। इसी वजह से Brazil ने अपने हाथ खड़े कर दिए कि हम दोनों बैठक एक साथ आयोजित नहीं कर सकते हैं, और इसी वजह से BRICS की अध्यक्षता लेने से जो है Brazil ने मना कर दिया है। यानी जी ट्वेंटी की अध्यक्षता तो Brazil करेगा 2024 में, लेकिन BRICS की अध्यक्षता Brazil नहीं करेगा। अब Brazil नहीं करेगा तो कौन करेगा? अगला जो देश होगा, यानी Brazil के बाद कौन है, तो Russia. यानी 2024 में आपका BRICS का जो सम्मेलन आयोजित होने वाला है उसका आयोजन कौन करेगा, उसका अध्यक्षता कौन करेगा, तो Russia के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये आपका इशू है। कारण भी आप लोगों को एक प्रकार से पता चल चुका होगा कि एक प्रकार से जो Brazil देश है वो आयोजन क्यों नहीं कर रहा है और अगला जो आयोजन होने वाला है वो कहां पर होने वाला है। उम्मीद करते हैं सारे पॉइंट आपको क्लियर हो चुके होंगे। फिर से मिलते हैं हम लोग नए सेशन में नए टॉपिक के साथ, लेकिन एक बार कमेंट में आंसर करके जरूर बताइएगा कि आज का सेशन आप लोगों के लिए कैसा रहा। Thank you so much everyone, जय हिंद।